का आगाज रण का युग बदलने की तैयारी है। हो चुका आगाज रण का युग बदलने की तैयारी है। इतिहास वही बनाता है जिसका संघर्ष जारी है, जिसका संघर्ष जारी है। ऐसे हमारे मुकेश साहनी जी हैं।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, धन्यवाद। तो जैसा कि वीआईपी पार्टी के जो प्रत्याशी हैं राममनु निषाद जी, लग रहा है काफ़ी मजबूती से चुनाव लड़ रहे हैं, क्या लगता है जीत रहे हैं आप?
एकदम जीत रहे हैं, देख नहीं रहे हैं, विरोधी लोग परेशान हो गए हैं।
कौन परेशान हो गया है?
विरोधी जितने लोग हैं सब परेशान हैं।
नहीं, लोग कह रहे हैं कि यहाँ बहुत बड़े बड़े बाहुबली हैं, क्या टक्कर दे पाएंगे?
बाहुबली खुद परेशान है। वो ये राम अनुज के निषाद जी को शायद सपने में भी देखता होगा।
तो आपके अंदर तो डबल क्वालिटी है, पढ़ाते भी हैं, सिंगर भी हैं, क्या लगता है, कैसा लगता है?
बहुत अच्छा लगता है। जब जब समय मिला है मुझे, मैं समाज सेवा का काम भी करता हूँ और मैं सोचता हूँ कि जीवन में जो भी समय मिले मैं वो समाज के लिए काम करूँ। मैंने समाज के लिए छः बार रक्तदान भी दिया है और मैं समाज के लिए हमेशा लगा रहता हूँ और शिक्षा भी बच्चों को अच्छे से देता हूँ।
बहुत बढ़िया।
और मैं चाहूँगा कि जो हमारे समाज के लोग हैं, आज उत्तर प्रदेश में आप देख रहे हैं कि पूरा वीआईपी में हो गया है और निश्चित रूप से खुली चुनौती माननीय मुकेश सहनी ने।
नहीं, ये तो सोशल मीडिया से जानकारी मिल रही है कि बड़ा जो है शाहगंज में आप लोगों का जलवा है,
हम्म, बिल्कुल जलवा है,
विरोधियों को नींद नहीं आ रही है,
एकदम नींद नहीं आ रही, परेशान है,
परेशान है कि चुनाव कैसे जीते हैं। वीआईपी पार्टी सोच रहे हैं कहाँ से आ गई है ये हेलीकॉप्टर लेकर के।
हाँ हाँ, अरे वीआईपी, यहाँ वीआईपी सब लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, निषादपार्टी की तरह थोड़ी इसमें जो है स्क्रू फेल लोग हैं।
अच्छा, एक बात बताइए, लोग कहते हैं कि अ, मुकेश साहनी जी जो है हेलीकॉप्टर से उड़ रहे हैं, तो एक निषाद का जो बेटा है, एक समय था कि खाने के लिए रोटी नहीं थी, लेकिन आज हेलीकॉप्टर से उड़ता है, आप ही का भाई बेटा बंधु है, तो कैसा लगता है कि एक निषाद का बेटा हेलीकॉप्टर से जब उड़ता है?
हमें गर्व होता है कि कम से कम अपने समाज का एक मेरा भाई जो है आज इस तरीके से बिहार से चलकर उत्तर प्रदेश, मैं आपको बताना चाहूँ उत्तर प्रदेश में ही नहीं, अगला हम लोग की तैयारी चार पांच राज्यों में है और हम लोग आने वाले चुनाव 2024 में अपना सांसद बनाएंगे और इसके बाद दिल्ली पर चल के आवाज़ आरक्षण की उठाएंगे और निश्चित रूप से हमारे समाज की जो असली लड़ाई आरक्षण की है माननीय मुकेश साहनी जी लड़ रहे हैं।
ये डॉक्टर साहब भी कह रहे हैं, अभी लखनऊ में उन्होंने बुलाया था समाज के लोगों को, कहा कि सरकार बनाओ अधिकार पाओ, क्या?
अब आप ही समझ लीजिए, सरकार बनाओ अधिकार पाओ, हैं। अब बताइए योगी जी की सरकार यहाँ है और दिल्ली में माननीय मोदी जी का है, तो सरकार कहाँ बनाएंगे? आ, लंदन बनाएंगे, अमेरिका।
नहीं, वो वो जो डॉक्टर संजय निषाद जी कह रहे हैं कि मुकेश साहनी जी जो है वो उत्तर प्रदेश में फूलन देवी और हेलीकॉप्टर लेकर के जो है महापुरुषों के नाम से राजनीति कर रहे हैं, इसलिए वो अधिकार नहीं दिला पाएंगे।
हम्म।
क्रांतिकारी विचारधाराओं के हमारे माननीय मुकेश सहनी जी हैं और माननीय हमारी वीरांगना बहन फूलन देवी के विचारधाराओं को मानने वाले हैं हमारे मंत्री जी। और हक अधिकार वही गांधी वाली बात, एक थप्पड़ इधर मारो, एक थप्पड़ इधर मारो, गाल कर दो, समझ जानते हैं ना इसको।
जी।
ऐसे ऐसे थोड़े आरक्षण मिलेगा। आरक्षण के लिए अभी आप देखिए हमारे किसान भाई जो है बैठे थे ना धरने पर, लेकिन मोदी जी को झुकाया कि नहीं झुकाया?
दिल्ली में। बिल्कुल चुका है।
हैं? कहते हैं मोदी जी फैसला ले तो उसको बदलते नहीं, बदले कि नहीं बदले?
बिल्कुल।
आज उसी तरह से हमारा समाज जो निषाद है माननीय मुकेश साहनी के नेतृत्व में विश्वास कर रहा है। आगे आने वाले समय में हमारा समाज मुकेश साहनी के साथ मिलकर अपनी आरक्षण की लड़ाई लड़ेगा और निश्चित रूप से ले लेकर रहेगा।
मंत्री जी कह रहे हैं कि सरकार आरक्षण नहीं देगी तो जो नाव है उनको बीच मझधार में जा कर के पलट देंगे।
सरकार को अब नाव पलटने की ज़रूरत नहीं है, सदियों से नाव कोई नहीं पलट पाया है। और आज नाव आप देख रहे हैं माननीय मुकेश साहनी जी रोड पे दौड़ा रहे हैं। और अभी डॉक्टर संजय निषाद ने कहा कि सरकार बनाओ अधिकार पाओ, और लोगों को झूठ बोल के रामाबाई मैदान में बुलाए थे। हमारा समाज वहाँ भूखे प्यासे अपने संसाधन से जाकर रामाबाई मैदान को भरने का खचाखच काम किया था, लेकिन उस मंच से आरक्षण शब्द नहीं लिया गया नाम। तो वहीं लोगों ने विरोध किया, मुर्दाबाद कुर्सियाँ तोड़े, आप सभी जान रहे हैं। वहाँ धोखा दे के बुलाया गया था हमारे समाज को। हाँ, आरक्षण तो नहीं मिला, लेकिन उनको पंद्रह सीट ज़रूर मिल गई।
एमएलसी हो गए हैं।
एमएलसी हो गए हैं, उनका परिवार ही बीजेपी का है।
अच्छा रमेश जी, जैसा अभी एक इंटरव्यू पहले लिया था वीआईपी न्यूज़ ने ही आपका, तो उसमें आपने कहा कि आप निषादपार्टी के वरिष्ठ कार्यकर्ता थे, लेकिन आज वीआईपी पार्टी के आप जो हैं कार्यकर्ता हैं, तो उसमें क्या पद है और आप निषादपार्टी को छोड़ करके यहाँ क्यों, मतलब वीआईपी पार्टी में कैसे हैं?
देखिए, हमेशा मुद्दों की राजनीति करना चाहिए, विचारधाराओं की राजनीति करना चाहिए। उस समय लगता था कि नहीं, डॉक्टर साहब हमारे समाज का नेतृत्व कर रहे हैं, और वो अपनी दिशा से कहीं ना कहीं भटक गए। और जब तक विचारधाराएँ हमारी मिलती रही तब तक हम निषादपार्टी में काम करते थे, और जब विचारधारा नहीं मिली, हमें माननीय मंत्री जी के विचारधाराओं को जब हमने सुना तो बहुत मैं प्रभावित हुआ और मैंने सोचा कि अब ये निषाद समाज के लिए असली मसीहा मिल गए हैं और इनके नेतृत्व में ही आरक्षण ले सकते हैं। अब बताइए, जो व्यक्ति अपना नोट पाकेट भर रहा है वो समाज का क्या नेतृत्व कर सकता है? अभी देखिए, करोड़ों में सौदा किए और अपने जो निषादपार्टी बनाए थे और उसमें किसी निषाद को अब देखिए तवज्जो नहीं दिया गया। जितने जितने प्रत्याशी ये उतारे हैं सब बीजेपी के प्रत्याशी हैं और चुनाव के बाद इनका कोई नहीं रहेगा। और वो अगर जीत भी गए एक आध दो प्रत्याशी तो फिर वो बीजेपी के हैं, आप जान ही रहे हैं। और इसके बाद फिर इनके पास कुछ बचेगा नहीं। और 2000 यही चुनाव के बाद, बाईस के बाद माननीय मुकेश साहनी।